साथियों, कांग्रेस के राज में न जवान की परवाह की जाती है, न किसान की परवाह की जाती है। जवानों के बाद अब मैं विस्तार से किसानों की भी बात करूंगा। 70 साल में पहली बार देश की किसी सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के बारे में सोचा है, तो वो हमारी सरकार है, एनडीए की सरकार है। किसानों की एक एक परेशानी समझकर, भविष्य की जरूरतों को समझकर, बीज से लेकर के बाजार तक हमारी सरकार ने नीतियां बनाई और उन्हें लागू कर रही है। हम बहुत ईमानदारी से, बहुत परिश्रम से किसानों को खेती से जुड़े संकटों से बाहर निकालने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन देश के किसानों को कांग्रेस का इतिहास, उसकी नीतियां, उसकी सच्चाई, उसकी धोखाधड़ी कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। कांग्रेस के पास इस बात का क्या जवाब है कि जब वो 10 साल तक सत्ता में रही तो क्या उसने स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू क्यों नहीं किया? आखिर किसका दबाव था? क्यों उसने एमएसपी जैसे अहम विषय को जमीन के भीतर ही गाड़ दिया था? इस बात का जवाब कांग्रेस कभी नहीं देगी और न ही उसका बनाया इकोसिस्टम उससे कभी जवाब मांगेगा। लेकिन भाई और बहनों, केंद्र की एनडीए सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के लिए एमएसपी पर स्वामीनाथन कमेटी के रिपोर्ट को लागू किया। खरीफ और रबी की 22 फसलों पर आज एमएसपी को सुनिश्चित किया गया है। कांग्रेस का इकोसिस्टम आपको कभी ये नहीं बताएगा कि सिर्फ इस एक फैसले से, और ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, सिर्फ इस एक फैसले से हमारे देश के किसानों को 60,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मिलना तय हुआ है। 60,000 करोड़ रुपए का फायदा। भाइयों और बहनों, मैं कांग्रेस से यह भी जानना चाहता हूं कि आखिर वो किसका
प्लीज़ दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और वीडियो को आगे तक देखिए।
दबाव था जो वो यूरिया की 100% नीम कोटिंग करने के फैसले से भागती रही।
हमारा देश का किसान यूरिया के अभाव में लाठियां खाता था, कांग्रेस की सरकार उसका तमाशा देखती रही। साथियों, मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं कि यही कांग्रेस सरकार थी जब किसानों से फसल बीमा के लिए 15% से ज्यादा प्रीमियम लिया जाता था। बीमा की राशि में भी कैपिंग होती थी। 30% फसल का नुकसान हुआ है या 40% का, इसी में भी बड़े बड़े घोटाले के खेल खेले जाते थे।
Please like and share video. Please like and share.